अयोध्या में बनने वाले Ram Mandir के निर्माण में आर्थिक सहयोग कैसे कर सकते हैं, ये जानने के लिए श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट और बैंक जो है उनमें टोल फ्री नंबर जारी किया गया है। इन नंबरों पर फोन कर दान करने के लिए पूरी जानकारी ली जा सकती है। इन टोल फ्री नंबरों से दानदाता ये भी पता लगा सकते हैं कि खाते में किस तरह से रुपए जमा करा सकते हैं, यानी कि सहूलियत जो दानदाता है उन्हें दी गई है। बीते रोज ही ठगी की वारदात जरूर इस बीच सामने आई थी। Ram Mandir निर्माण को लेकर जिस तरह से निधि संग्रह अभियान चल रहा है, उसी के मद्देनजर कई जगहों पर लोगों के साथ ठगी भी इसके नाम पर की जा रही थी, जिसको देखते हुए श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट की ओर से एक टोल फ्री नंबर बैंक में भी जारी किया गया है, जिसके तहत लोग बैंक में कॉल करके इसकी जानकारी जुटा पाएंगे कि किस तरह से वो दान कर सकते हैं, क्या प्रोसेस इसको लेकर है, इन सभी चीज़ों की जानकारी जो है वो सरकार की ओर से कहा जा रहा है, जो राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट की ओर से कहा जा रहा है कि इस नंबर पर ली जा सकती है। हमारे संवाददाता शैलेंद्र सिंह इस खबर पर हमारे साथ जुड़ गए। शैलेंद्र, बीते दिनों जिस तरह से ठगी की वारदात बढ़ती जा रही थी, उसी के मद्देनजर अब श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट की ओर से एक टोल फ्री नंबर जारी कर दिया गया है। किस तरह से आगे लोगों को इसमें सहूलियत मिलेगी शैलेंद्र?
जी ईशानी जी, आपको बता दें कि जिस तरीके से आगे हुई है धोखाधड़ी कई बार, चाहे ट्रस्ट के खाते की हो या अभी जो चंदे वसूले जा रहे हैं, वो उस उसमें भी कई जगह से ये खबरें आ रही हैं कि फर्जी रसीद छपवा के कुछ लोग ऐसा कर रहे हैं।
जी। जी।
तो इस कारण से बैंक ने जो है पीएनबी बैंक और sbi बैंक ने टोल फ्री नंबर जारी कर दिया है कि यदि आप चंदा दे रहे हैं तो जानकारी आप ले सकते हैं कि चंदा आपका जो है ट्रस्ट में पहुंचा है मंदिर निर्माण के लिए या नहीं पहुंचा है, या किस तरीके से आपको दान करना है, इसकी भी जानकारी आपको बैंक के हेल्पलाइन नंबर से मिल जाएगी।
जी। जी।
जी
जी शैलेंद्र, इसके साथ ही अक्सर देखा जाता है जब कोई नंबर जारी किया जाता है, कॉल उसमें लगातार लोगों की आने लगती हैं, तो इसी बीच कई बार देखा जाता है कि कई कॉल्स रिसीव नहीं हो पाती, लोगों को नंबर मिलाने में दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। इससे निजात कैसे पाया जाए? क्या कोई कंट्रोल रूम बनाया गया है जहां से ये सभी चीजें मॉनिटर की जाएंगी शैलेंद्र?
जी, आपको बता दें कि बैंक का साफ कहना है कि इसके लिए जो है अलग डेस्क बनाया गया है, कंट्रोल रूम टाइप का, वो वहीं से जो है वहां पे अतिरिक्त कर्मचारी नियुक्त होंगे जो कि ये केवल राम जन्मभूमि ट्रस्ट के ही कॉल रिसीव करेंगे, जो भी उसके खाते की जानकारी के बारे में या चंदे की जानकारी के बारे में जानकारी मिलेगी, तो उसके लिए अलग से कंट्रोल रूम बनाए जा रहे हैं।
जी।
जी।
जी चलिए, बहुत धन्यवाद शैलेंद्र तमाम जानकारी के लिए।